हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग रसमलाई बनाते हैं। मेरे यहाँ दूध मैंने फाड़ा पनीर बनाने के लिए, लेकिन फिर बच्चों ने डिमांड की कि रसमलाई बनाओ, तो फिर मैंने सोचा रसमलाई बनाते हैं। इसको फाड़ के छान लिया, अच्छे से छान लेंगे और इसको अच्छे से पानी निकाल लेंगे इसका किसी कपड़े में। और इसका पानी भी काम आ जाता है, आप इसको ग्रेवी में डाल सकते हैं, आटा गूंद सकते हैं, बहुत हेल्दी होता है ये। इसको निकाल के थोड़ी देर दबा के रख देंगे दस मिनट के लिए। ये विनेगर से फाड़ा था इसलिए दो तीन बार वॉश कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, उसका टेस्ट नहीं आएगा विनेगर का। अब हम चाशनी बनाएंगे। एक कटोरी चीनी और करीब पाँच कटोरी पानी। आप किसी भी नाप से ले लीजिए, एक और पाँच के अनुपात में। अब ये पनीर दस मिनट रखने के बाद इसमें हम एक चम्मच मैदा डालेंगे और इसको हथेलियों से जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही करना है आपको। थोड़ी देर नीट करना है, इसको गूंदना है, एकदम ये सॉफ्ट चिकना हो जाएगा। अब ये देखिए कैसा हो गया, अच्छे से चिकना हो गया है। ये पाँच मिनट में हो जाता है, पाँच मिनट भी नहीं लगता है। इसको ओवर नीड नहीं करना है, थोड़ा ही करना है। इसकी गोलियां बनानी है। और ऐसे प्रेस कर देंगे। एक लीटर दूध में करीब दस से बारह गोलियां बन जाएंगी। इसको उबलते हुए पानी में, चाशनी में डाल देंगे। चाशनी कोई तार वाली नहीं बनानी है, पतला ही रखना है उसको।
और इसको 10 मिनट तक हम टच नहीं करेंगे। डालने के बाद ढक कर के इसको पकने देंगे। अब इसको 10 मिनट बाद खोलेंगे और इसको पलट देंगे हल्के हाथों से, क्योंकि ये एकदम गर्म है तो ये टूट सकता है इसलिए। अब हम एक बर्फ़ लेंगे, थोड़ी सी बर्फ़ लेंगे, उसमें थोड़ा पानी डालेंगे और थोड़ी सी चाशनी डालेंगे जो उसमें बन गई रसगुल्ले में। इससे क्या होगा कि इसका शेप सही रहेगा, नहीं तो शेप ख़राब हो जाएगा। ठंडे पानी में डालेंगे, उसको निकाल के उसमें डाल देंगे। एक एक करके ऐसे सारा डाल देंगे। अब हम इसका दूध तैयार करेंगे रसमलाई के लिए। एक लीटर फुल क्रीम मिल्क लेंगे और इसको बॉईल करेंगे। इसमें मैंने केसर डाला है। आपको केसर चाहिए तो अलग से दूध में गर्म करके भी कर सकते हैं, मैं डायरेक्ट डालती हूँ। और इसको थ्री फोर्थ होने तक दूध को गाढ़ा करेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है और पतला भी नहीं रखना है। इतना ही है, मुझे सही लग रहा है, परफेक्ट लग रहा है। इसमें इलायची डाली है और पिस्ता बादाम आपको जो पसंद आए वो डाल सकते हैं। पिस्ता बहुत अच्छा लगता है रसमलाई में, इसलिए पिस्ता ज़रूर डालिए। अब ये रसमलाई को थोड़ा सा उंगलियों से प्रेस करके उसमें डाल देंगे, जिससे ये रस एब्जॉर्ब कर ले अच्छे से। हल्का गुनगुना दूध है, अच्छे से सारा डाल देंगे और इसको सर्व करेंगे हम ठंडा ठंडा है, गर्म नहीं करना है। ये देखिए कितना अच्छा शेप आया है। अब ये ठंडा हो गया है, ठंडा होने के बाद सर्व किया है।
आप एक बार ऐसे बना के देखिए और मुझे शेयर करिए अपने कमेंट। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आती है ये डिश। इस टाइप से बिल्कुल सही बनेगी, हंड्रेड परसेंट। बनाइए, किस तरह से डेकोरेट करिए इसको बाद में। देखिए ये कितनी अच्छी बनी है, एकदम सॉफ्ट।